तो यार सबसे पहले ये देखो देख लिए तो फिर चलो सीखते हैं देखो इसको करना बहुत ही सिंपल है आपको फायर करते हुए अपना जॉयस्टिक को मॉव करना है यहां पर शुरू होता है असली खेल आपको उसी डिर्यक्शन में जॉयस्टिक को मॉव करना है जिस डरेक्शन में अनीमि भाग रहा है इस trick में खास करके यही बात का आपको ध्यान रखना है एनिमी जिस साइड पर भाग रहा है उसी साइड को आपको अपना joystick को move करना है और simple अगर एनिमी ज्यादा move नहीं कर रहा है तो उस time आप अपना joystick को पीछे drag कर सकते हो कुछे से तो अपना fire button को drag करने से red number लगता है और सोने पे सुहागा अगर आप इस trick के साथ DB character का use कर ले दियो लेको DB का use करके जब यह आप analog या फिर joystick को move करोगे DB का skill activate हो जाएगा जिससे यह आपका movement को 30% अपका gun का accuracy को 60% बढ़ा देगा जिससे इस trick से आपका red number miss भी नहीं होगा अभी यह तो simple वाला है अभी यह मत मुझे बोलना है कि SMG का aimbot भी तुम्हें सिखना है कुछ ऐसे है सिखना है ना? राजा जी पर उससे पहले यार subscribe भी कर लो मैं ऐसे ही videos आपके लिए regular बनाता हूँ तो bell icon को all पर state करना मत भूलना क्योंके notification आपके पास नहीं जाएगा तो देखो सबसे पहले हम लोग सिखेंगे यह scope slide headshot trick जो की कुछ ऐसा दिखता है अपने कहीं ना कहीं तो देखा होगा देखो यह से headshot अगर दोस्त के सामने मार दिया ना? गेम में से तुम्हारा आतंक फेल जाएगा अरे दबदबा बन जाएगा तुम्हारा देखो मजाक से हटके यह trick जितना simple दिखता है असल में उतना हे नहीं देखो यहाँ पर कहने को तुम्हें इसमें दो simple step को ही follow करना होता है सबसे पहला अपना aim को enemy से थोड़ा दूर रखो कुछ ऐसे दिन अपना scope को in करके fire करते हुए अपना aim को खीच कर enemy के मुंडी के तरफ लाना होता है और अपका headshot कुछ ऐसे लग जाता है अपका aim जो है enemy के सर के बिल्कुल straight में होना चाहिए कुछ ऐसे अगर तुमने थोड़ा सा इधर उधर उदर उपर नीचे रख लिया तो जब भी तुम खीचोगे body shot ही लगेगा बट step 1 अगर तुमने सही जगा पर अपना aim को रखा है then step 2 में scope on किया 3 numbers tape में अपना left fire button को दबा के रखा and then जब ही आप अपना screen को खीच कर enemy के head के तरफ लोगे तो तब ही आपका perfectly ऐसे raid number headshot लगेगा बट एक important बात जानलो ये जो trick है तब ही काम करता है जब ही enemy stable होता है यानि एक जगा पर खड़ा होता है अगर enemy ज़ादा उचल कुद कर रहा है then इस trick से headshot लगेगा ही नहीं अब मार ही नहीं पाओगे अगर कोई ऐसा मार रहा है तो साब बात है वो hack use कर रहा है बड़ देखो ये वाला aimbot अगर तुम सीख जाते हो तो इससे तुम move करते हुए enemy को भी मार सकते हो यकीन मानों ये सबसे ज़्यादा simple है बड़ इसके लिए तुम्हें पहले एक चीज करना पड़ेगा अगर तुम अपना scope button को right side पर रखते हो तो उसको left में लाना पड़ेगा क्यों लाना पड़ेगा आगे तुम्हें पता लग जाएगा तब ही तुम देखो के तुम्हारा aim जो है enemy के head पर ही lock हो जाएगा और तुम्हारा raid number लगेगा और यहाँ बर तुम्हें ये भी ध्यान रखना है इस बीच तुम्हें अपना fire button को नहीं छोड़ना है देखो पहले तुम्हें तुम्हें तुम्हारा headshot लगता रहेगा तुम्हें अपना fire button को नहीं छोड़ना है अपना scope button को इसलिए लेप्ट में लाना है क्योंके जब भी आप fire button को खीचोगे तो right में अगर आपका scope होगा तो उसको same time में आप नहीं दबा पाऊगे खास करके इसलिए इस trick में scope button को लेप्ट में रखना important है और एक और बात ये जो trick है मैंने देखा है सबसे ज़्यादा Mac 10 यानि ये वाली gun से अच्छे से काम करता है अगर तुमने पहले से ही एक गलती करके रखा है तो तुम्हारा UMP से rate number कभी लग ही नहीं पाएगा और वो चीज है गलत जगा पर अपना fire button को रखना देखो मैं आपको बार बार बोलता रहता हूँ कि आपका fire button size important नहीं है तुम कितना बड़ा या फिर छोटा अपना fire button का size रखते हो उससे कुछ नहीं होता है क्योंकि देखो सभी के पास एक ही जैसा phone नहीं होता है बड़ तुम अपना fire button को कहां पर रखते हो वो सबसे ज़्यादा important होता है इससे फरक पड़ता है तो तुमें always अपना fire button को जितना हो सके नीचे रखना है जिससे तुमें drag करने के लिए एक लंबा space मिले सिर्फ इतना करके देखो तुमारा headshot में जमीन आसमान का फरक नजर आएगा और लास्ट में आते हैं कुछ characters जिनका use करने से ये आपका headshot लगने के लिए बहुत मदद करते हैं जिसमें सबसे main character आता है Luna ये आपका gun का rate of fire को हमेशा के लिए 8% बढ़ा देती है जिससे देखो red number headshot लगना और भी ज्यादा easy हो जाता है और हमारा second character है DB इसके बारे में आपको बता चुका हूँ ये character आपका movement और आपका accuracy को बढ़ा कर ये make sure करता है कि आपका गोली बिना recoil होकर only head पर ही लगे और उसके बाद भी हमारे phone में केसा secret setting होता है जिसका नाम सभी को पता है DPI पर अपने phone के हिसाब से DPI को कितना बढ़ाना है जिससे headshot जादा लग पाए ये चीज maximum बंदों को पता ही नहीं है और बोलो गलती करते रहते हैं तो अगर आपको जानना है आपके phone के हिसाब से बेस्ट DPI आपको कितना रखना है तो ये वाली वीडियो को क्लिक करके देख लो मैंने A2Z आपको explain किया है मैं मिल दौप से किसे और एक नए वीडियो में तब तक के लिए जय जगरनात